हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। इस में बात करने वाले हैं platina 125 के बारे में दोस्तों, और साथ ही साथ हम बात करेंगे बॉक्सर ओल्ड मॉडल की, और जो हमारी पहले गाड़ियाँ आती थी विदाउट विदाउट सेल्फ वाली, और ये जो 125 है दोस्तों ये सेल्फ वाली गाड़ी है। तो इसमें कौन कौन सी वायर्स आपकी आई हुई है उसके बारे में बात करेंगे, मैग्नेट कॉइल की बात करेंगे और स्टार्टिंग कॉइल की बात करेंगे, आपका स्टार्टिंग डायग्राम की बात करेंगे, आपका मतलब मोटर कैसे चलती है उसके बारे में बात करेंगे। तो आइए देखते हैं, पहले इस वीडियो को समझते हैं। तो ये वीडियो अगर ज़्यादा लंबा होगा तो मैं उसके लिए दूसरा वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए। तो आइए देख लेते हैं इस वीडियो को और समझते हैं कि कौन सी चीज़ें कैसे वर्क कर रही हैं और क्या-क्या चीज़ें हैं। तो आइए कहाँ से बैटरी से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या-क्या चीज़ें हैं इसमें। तो बैटरी से शुरुआत करते हैं दोस्तों और देखते हैं कौन सा वायर कैसे कनेक्ट है। तो एक तो नेगेटिव टर्मिनल हो गया और एक पॉजिटिव हो गया। तो पॉजिटिव वाला जो रेड वाला वायर है दोस्तों वो आपका देखिए इस पॉइंट पे कनेक्ट हो रहा है और वो कनेक्ट हो रहा है वाइट और ब्लैक वाले वायर से। तो वाइट और ब्लैक वाला वायर जो कनेक्ट हो रहा है दोस्तों वो आपका फ्यूज़ से, देखिए इधर पे फ्यूज़ लगा हुआ है, इससे कनेक्ट हो रहा है। और ये फ्यूज़ से जैसे ही कनेक्ट होता है तो ये वाइट वाला वायर जो आगे साइड में आप देखेंगे डब्लू बना हुआ है, ये वाइट वाला वायर ये सीधा जाता है आपके चाबी स्विच में। तो ये आपका चाबी स्विच में चला गया वायर। और यहाँ पे जाने के बाद में आप देखेंगे देखिए जो ये ब्राउन वाला वायर है ये इससे कनेक्टेड है दोस्तों। मतलब आप चाबी स्विच जैसे ही ऑन करेंगे तो इससे कनेक्ट हो जाएगा आपके ब्राउन वाले वायर से। और ब्राउन वायर से जैसे ही कनेक्ट होगा ये क्या करेगा, इसका जो सप्लाई है, जो आपका चाबी स्विच का सप्लाई है वो जाएगा आपके एक टीपीएस स्विच में। आपका जो टीपीएस स्विच होता है, ये देखिए ये टीपीएस स्विच है, मैं आपको दिखाता हूँ कार्बोरेटर पे कहाँ पे लोकेटेड होता है ये, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ सके। तो ये देख सकते हैं आप, ये देखिए जो काला कलर का आप देखते होंगे ये टीपीएस स्विच है, थ्रोटल पोजीशन सेंसर जिसे कहते हैं। तो ये देखिए ये है। तो इससे जैसे ही कनेक्ट होगा तो ये देखिए एक निगेटिव आपका होगा जो कि ब्लैक और येलो वायर होगा, एक ब्राउन होगा जो कि आपका पॉजिटिव होगा, और जो आपका पिंक वाला वायर होगा वो दोस्तों ये देखिए इसमें पल्सेस जनरेट होकर आपके इस सीडीआई में जाएंगी। मतलब आप जैसे जैसे एक्सेलेरेटर लेंगे उसके हिसाब से ये वोल्टेज इसमें भेजेंगे, मतलब दो वोल्ट डेढ़ वोल्ट जैसा भी वोल्टेज रहेगा वो उसके हिसाब से भेजेगा जैसा आप एक्सेलेरेटर लेंगे। और <clears throat> यहाँ तक आपने देख लिया चाबी स्विच का इतना दो वायर्स हमने ऑलरेडी देख लिए। अब आते हैं इस मैग्नेट कॉइल पे और यहाँ पे देखते हैं ये तीन वायर्स आप देखते होंगे। एक ब्लैक एंड येलो जो पहला वाला वायर है जो कि आप देख रहे हैं, ये देखिए ये वाले वायर की बात कर रहा हूँ, ब्लैक और येलो वायर है जो ये अर्थिंग के लिए यूज़ हो रहा है जो कि आप देख रहे हैं। ये दूसरा जो आप देख रहे हैं वाइट और रेड और एक रेड वाला वायर। तो ये तीनों वायर कहाँ कहाँ जा रहे हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो ब्लैक और येलो की बात करूँ तो दोस्तों ये यहाँ पे आ रहा है, देखिए इस पॉइंट पे आ रहा है। मैग्नेट कॉइल से आपके निकलता है वायर और ये आता है आपके चाबी स्विच पे। ये देखिए ये चार सॉकेट वाला चाबी स्विच है दोस्तों। मतलब आप चाबी क्या करते थे, अगर चाबी स्विच का अगर कपलर निकाल देते थे तो ये गाड़ी डायरेक्ट हो जाती थी, पहले की जो गाड़ियाँ होती थी। तो ये देख सकते हैं आप, ब्लैक और येलो वाला वायर आपके चाबी स्विच में आ गया और साथ ही साथ ये चला गया आपके सीडीआई में, ये देख सकते हैं आप सीडीआई में गया है। तो ब्लैक और येलो वायर चला गया आपके सीडीआई में। अब बहुत ही आसान है और सरल है, आप ध्यान दीजिए बस। और ब्लैक और वाइट भी आप देखेंगे तो ये सीडीआई में ही गया था दोस्तों, जो चाबी स्विच का आपका निकला था। तो यहाँ आपने देख लिया, आप देखते हैं इस वाइट और रेड वाले वायर की बात करूँ तो वाइट और रेड वाला वायर जो है वो आपका पिकअप कॉयल से निकला हुआ है दोस्तों, मतलब आपका जो पिकअप कॉयल है उसका वायर है। तो ये आपने देख लिया। और साथ ही साथ इस रेड वाले वायर की बात करूँ तो ये अभी आया हुआ आपके सीडीआई में, ये देख सकते हैं आप। तो ये सब ज़्यादातर वायर्स हो गई, बात हो गई। और अब बच गई केवल दोस्तों ये वाली वायर जो कि हमारी ब्लैक वाली वायर है, तो ये हमारी जा रही है हमारी एच टी कॉयल में। और एच टी कॉयल को ग्राउंड कहाँ से मिल रहा है आपके, देखिए इधर से फ्रेम से ग्राउंड मिल जा रहा है, ये आप देख सकते हैं। ये आपका एच टी कॉयल, जिसे इग्निशन कॉयल भी कहते हैं, बाटला कॉयल भी कहते हैं। तो ये हो गया। अब बात मेन मुद्दा क्या है दोस्तों, ये देखिए सब वायर्स आपने देख लिए, सब वायर्स के कनेक्शन आपने देख ही लिए, बट एक चीज़ है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को समझनी चाहिए और समझाना मैं ज़रूरी समझता हूँ। तो ये देख सकते हैं आप, ब्लैक और वाइट वाला वायर आप देखेंगे दोस्तों, ब्लैक और वाइट जो कि बी और डब्ल्यू बना हुआ है। तो कलर कोडिंग मुझे याद है, तो क्योंकि इस पर लिखा हुआ है तो मुझे कलर कोडिंग याद है, तो इस वजह से मैं आपको समझा रहा हूँ। तो आपको मैं दिखाता हूँ, रुको इसको थोड़ा मैं जूम करता हूँ और आपको मैं बताता हूँ कि कौन से वायर की मैं बात कर रहा हूँ। तो आइए चाबी स्विच पे आता हूँ। तो ये ब्लैक और येलो वायर जो है और जो ब्लैक और वाइट वाला वायर है, तो ये जब दोनों कनेक्ट होते हैं, मतलब आप चाबी स्विच जैसे ही बंद करते हैं दोनों पत्ती कर कनेक्ट हो जाती है और आपकी गाड़ी बंद हो जाती है। तो ये जो ब्लैक और वाइट वाला वायर है दोस्तों, ये कहीं पे भी अगर टूट जाता है, मतलब अगर ये बीच में सीडीआई तक जाने से पहले कहीं पे भी अगर टूट जाता है, सीडीआई तक नहीं जाता है, तो क्या होगा कि आपकी गाड़ी बंद नहीं होगी दोस्तों, मतलब आपकी गाड़ी बंद नहीं होगी, आप किक मारेंगे तो चालू हो जाएगी आपकी गाड़ी। तो बात को मुकम्मल करता हूँ दोस्तों, और इस ब्लैक और वाइट वाले वायर की मैं बात करूँ, मतलब कि करता क्या है कि आपका जो अर्थिंग है, जो ब्लैक और येलो वायर है, जो आपके अर्थिंग के वायर है, इसको अलाउ नहीं करता है कि ये अर्थिंग प्रोवाइड करे आपके सीडीआई को। तो ये ब्लैक और वाइट वाला वायर अगर कहीं भी भी टूट जाता है तो आपकी सीडीआई को देखिए डायरेक्टली अर्थिंग मिलती है और आपकी जो आप अगर गाड़ी चालू करेंगे तो बिना चाबी के भी आपकी गाड़ी चालू हो जाएगी। तो कुछ इस तरह का इसका फंक्शन होता है। तो आप जैसी ही चाबी बंद करते हैं तो ये दोनों वायर कनेक्ट हो जाते हैं और ये कनेक्ट होने के बाद में आपकी गाड़ी चालू नहीं होती है। और अगर आप जब ऑन करते हैं तो ये दोनों पत्ती अलग हो जाती है और आपकी सीडीआई को अर्थिंग मिलती है, तो आपकी जो सीडीआई है वो स्पार्क देती है आपके एच टी कॉयल को, और एच टी कॉयल आपका स्पार्क देता है आपके प्लग को। तो कुछ इस तरह से दोस्तों ये वर्क करता है। तो I hope दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, गुड बाय। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, keep smile always, be happy.
और कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं दोस्तों। और इसी तरह मैं बॉक्सर पे एक वीडियो ज़रूर लाऊंगा, क्योंकि उसमें भी एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोगों को बताना ज़रूरी है। तो बने रहिए और देखते रहिए, नेक्स्ट वीडियो उसी पे आएगा। और इस डायग्राम को मैं कंप्लीट करूंगा ताकि आप लोगों को समझ में आ सके कि इसका इलेक्ट्रिकल वर्क मतलब स्टार्टर वगैरह कैसे वर्क करता है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, गुड बाय। अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, keep smile always, be happy, take care.